निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री Sanjay Nishad जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। बात करते हैं सर, कार्यकारिणी भंग करना पड़ा, क्या वजह रही आप इस बार जो है?
ये सारी पार्टियों का नियम है कि राजनीति में कि हमें नए तेवर, नए कलेवर और नए सिस्टम और ट्रेंड लोगों की आवश्यकता पड़ती किसी जीत में। तो युद्ध के नियम के अनुसार जो है जनता का समर्थन होना चाहिए और संगठन की शक्ति होनी चाहिए और नेता का दांव पेच होना चाहिए। तो संगठन में शक्ति पैदा करने के लिए कमेटी को भंग करके शक्तिशाली कार्यकर्ताओं को उसमें शामिल किया जाता है और जो कार्य कर चुके हैं उनको भी सम्मान के जगह दिए जाते हैं। ऐसे में कार्यकारिणी को राष्ट्रीय कमेटी हो, प्रदेश कमेटी हमारी जो जिला कमेटी है और जिले में हमारे जो प्रकोष्ठ हैं, जो युवा मोर्चा, महिला मोर्चा है, जो आईटी सेक्टर है, द ग्रेट युवा वाहिनी है और राष्ट्रीय एक परिषद है संगठन, ये सारे संगठन को इसीलिए भंग किए जाते हैं क्योंकि जड़ से हमारी ऊपर तक हमारी नई टीम नई ताकत के साथ आए और हम दो हज़ार जो चौबीस है उसमें अस्सी की अस्सी सीटें लोकसभा की जो पचहत्तर जिला की है उसमें हम जीत सुनिश्चित कर सकें। क्योंकि हमें पैंतीस जिले के मतलब सत्ताईस जिला था, लेकिन रात में पता चला कि भी हम पैंतीस जिलों में हम लगभग साढ़े चार लाख वोट हैं, साढ़े चार लाख वोट हम जिलों में हैं और मिनिमम हमारे डेढ़ लाख हैं। तो ऐसे सारे वोट को हम इकट्ठा करें और मछुआरों को और इनको विकास की मुद्रा में लाने के लिए फिर से modi जी को गद्दी पर बैठाएं, ये हमारा इसलिए कमेटी भंग की गई और बहुत एक हफ्ते के अंदर इसे सारे सारे दुरुस्त करके फिर से जारी हो जाएगी।
क्या निकाय चुनाव में सफलता नहीं मिली ठीक ठाक, किसके वजह से कदम उठाना पड़ा ये माना जाए?
तो निकाय चुनाव में तो निकाय नगर पाल नगर अध्यक्षों के नगर कमेटी की उसमें टीम होती है, लेकिन हमें तो और जो हमारे ग्राम सभा तक जाते हैं, क्योंकि the real God is voter in the democracy, इस युग में असली भगवान वोटर है, तो उसके पास कैसे किस रूप में जा सकता कार्यकर्ता, तो ऐसे कार्यकर्ताओं की तलाश करके हम जिला कमेटी में और जिला कमेटी और में और प्रदेश कमेटी में रखकर क्षेत्रीय अध्यक्षों में सब में बदलाव लाकर उनको करेंगे और नगर निगम से उसका कोई मतलब नहीं।
मछुआरा समाज आप बता रहे हैं कि तमाम पैंतीस ज़िलों में है, तो ज़्यादा संख्या में है, बहुत बड़े ज़्यादा वोटर हैं, ये सारी बात भी आप कर रहे हैं। कितनी सीटें मांग रहे हैं इस बार गठबंधन में आप?
देखिए, हम लोग मांगने वाले नहीं हैं, निषाद राज के वंशज हैं, हम लोग देने वाले हैं और देने वाले मतलब हम जीत दे रहे हैं। जब से हम आए हैं modi के साथ, आपने दो हज़ार उन्नीस में देखा होगा सपा बसपा एक हो गई, लेकिन हमारे मछुआ समुदाय के लोग मेरे साथ थे, पार्टी खड़ी और बड़ी थी, तो हमने जीत सुनिश्चित की और जीत करके हमने नए कलेवर के साथ दिया है। तो हम लोग जीत के लिए साथ हैं। तो दो हज़ार सत्रह में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने हमें दो हज़ार सत्रह में हम सत्तर सीट लड़े, एक जीते, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार बाईस में उन्हें हमें बुलाया और पंद्रह सीटें दी, उसमें ग्यारह सीटें हारी हुई सीटें थी और उसको हमने जीत सुनिश्चित की। तो ऐसे में ग्यारह सीटें जीत के आए। तो भारतीय जनता पार्टी बुलाती है और जो हम जीत सकते हैं, जो क्षमता है उसके अनुसार करके, और हम लोग जीत के लिए आए हैं और जो सीटें मिलेगी सम्मानजनक उसके हम लड़ेंगे।
सत्ताईस सीटें मांग रहे थे आप कि सत्ताईस सीटें कम से कम आपकी पार्टी के लोगों को मिलनी चाहिए।
नहीं, मांग नहीं रहा, मैंने तो आपसे बताया था उस पिछले भी बयान में कि हम सत्ताईस में हमारे साढ़े चार लाख वोट हैं, लेकिन आज रात में जब मीटिंग हुई, लोग समीक्षा हुई तो लगा पैंतीस जिले ऐसे हैं, पैंतीस जो हमारे जो लोकसभा है उसमें हम साढ़े चार लाख से तो हम तैयारी करके जीत सुनिश्चित करा सकते हैं। उसमें से कौन देगी कितना, भारतीय जनता पार्टी की और भी हमारे अलायंस पार्टनर हैं, वो सब तालमेल मिलाकर बड़े भाई भारतीय जनता पार्टी को देगी, निश्चित रूप से कुछ न कुछ सीटें देगी।
कितनी सीटें आप चाह रहे हैं, यही तो जानना चाह रहे हैं कि कितनी सीटें चाह रहे हैं, कहाँ पर आप मजबूती के साथ चुनाव लड़ सकते हैं।
देखिए, जितना भी नदी के किनारे गंगा, जमुना, बेतवा, घाघरा, राप्ती, ये जहाँ भी लंबे नदियों के में हमारी लोकसभा है, उस सीटों पर भारतीय हम लोग जीत चाहते हैं। सीट तो भारतीय जनता पार्टी देगी ही देगी। हम लोगों को इच्छा रहती जीत हो और जीत करके हम चाहते हैं जिस तरीके से भोजन भरी थाली हमारी विधान परिषद और विधानसभा में आई, उसी तरीके से मेरी भोजन भरी थाली लोकसभा में पहुंचे, ये हमारी तमन्ना।
रामजतन निर्मल और रामजतन राजभर और रामरतन निर्मल, ये दो एमएलसी के प्रत्याशी हैं, पिछड़े समाज से हैं, दलित समाज से हैं। इन लोगों ने पत्र लिखा है आपको और कहा है कि अंतरात्मा की आवाज़ से आप लोग वोट करिए, भाजपा दलितों की पिछड़ों की विरोधी है, वो टिकट नहीं दिया, अब हम लोगों को सपा ने टिकट दिया है, पिछड़ों को दिया है, तो आप मदद करिए।
इस पूछा जाए उनसे कि जब वो समाज जिस पार्टी में है, उस पार्टी में जब फूलपुर में नरेंद्र पटेल जीते थे मुख्यमंत्री के अगेंस्ट, तो क्या वो पिछड़े नहीं थे? इंजीनियर प्रवीण निषाद गोरखपुर में जीते तो पिछड़े नहीं थे, तो टिकट क्यों काटते हैं? उनसे पूछा जाए कि जिस पार्टी में है वो पिछड़ों और दलितों के लिए कितना कितना उन्होंने कानून बनाया, एक से दो तीन चार पाँच कुछ भी गिना दे कानून या योजना बनाई हो। आज के दिन में पिछड़ा वर्ग आयोग हमारी पार्टी ने बनाई, भारतीय जनता पार्टी ने। सुप्रीम कोर्ट तक हम खड़ा रहे और पिछड़ों को जीत के लाए और उनको नगर निगम में आपने देखा करता है। लोग विधानसभा में आप देखेंगे, विधान परिषद में देखेंगे आप, तो इस बार Samajwadi party के विधायकों में देख लीजिए तो कितने परसेंट एक ज़्यादातर एक ही वर्ग के लोग हैं, जो बचे लोग हैं वो कैसे लोग हैं। और हमारी पार्टी में आप देखिए कि हर जाति हर धर्म के लोग विधानसभा में, भारतीय जनता पार्टी पिछड़ों के साथ है। जो भी फैसला है हम लोग आज जो भी प्रत्याशी होगा भारतीय जनता पार्टी उसके साथ।
अंतरात्मा की आवाज़ से कह रहे हैं कि वोट करें, आपको चिट्ठी में वो भी लिखा गया है कि अंतरात्मा की आवाज़ से वोट करें, तो अंतरात्मा की आवाज़ सुनेंगे क्या आप?
उनको कहिए कि निर्दल आए और निर्दल आए और हम सभी दलों से वो मांगे और Samajwadi party से भी पिछड़ों के लिए मांगे। निर्दल आ जाएं, किसी दल में रहकर अंतरात्मा की आवाज़ मांगना, आए कि उनसे अंतरात्मा से पूछे कि उन्होंने क्या किया पिछड़ों के लिए। बाहर आए, Samajwadi party से भी पिछड़ों का वोट मांगे, सबसे मांगे, तब हम लोगों से बात करें, तब बताया जाए।
अंतर्मन की आवाज़ नहीं सुनेंगे आप, इसका मतलब है?
ये मतलब उनको आए, बाहर आए और पहले अपने दल से बाहर आके निर्दल बन के, किसी दल में रह के अंतरात्मा की आवाज़ नहीं, दल से बाहर आके मांगे और दल से बाहर में जिस दल में है उससे भी मांगे और दूसरे दल से भी मांगे।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Sanjay Nishad जी को सुना आपने, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम नए क्लेवर नए तेवर के साथ UTTAR PRADESH में धमाकेदार 2024 के चुनाव लड़ेंगे, इसीलिए कार्यकारिणी को भंग किया गया और जो चिट्ठी लिखी गई है Samajwadi party की ओर से उस पर भी उन्होंने करारा हमला किया। सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।